Hello friends, welcome to technical smart advice. Friends, आज मैं आपके लिए एक और बहुत ही मज़ेदार इंफॉर्मेशन लेकर के आ गया हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि फ्रेंड्स अगर आपका फ़ोन स्लो काम करता है तो वो क्यों स्लो काम करता है और किस तरीके से जो है आपका फ़ोन जो है फास्ट काम कर सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमारे चैनल टेक्निकल स्मार्ट एडवाइस को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है, और उस बेल आइकॉन को दबा दीजिए और उसमें ऑल का नोटिफिकेशन है उसको उसको भी क्लिक कर दीजिए ताकि आपको हमारे ऐसे ही रोज़ इम्पोर्टेंट और मज़ेदार वीडियोज़ की नोटिफिकेशन, ठीक है फ्रेंड्स, रेगुलर। तो आइए हम देखते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए हमें सबसे पहले जो है सेटिंग में जाना होगा। तो चलिए हम सेटिंग में चलते। सेटिंग में जाने के बाद फ्रेंड्स आपको जाना है अबाउट फ़ोन में, ठीक है। अगर आप एम आई का फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो आपको जो है M I U I version पे जो है सात बार क्लिक करना है, ठीक है। और आप कोई दूसरा कंपनी का फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको अबाउट फ़ोन में ही आपको सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन मिलेगा बिल्ड नंबर, ठीक है। तो उस पर आप सात बार क्लिक करेंगे तो क्या होगा, आपका जो है डेवलपर ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। जैसे कि मैं एम आई यू आई पर क्लिक करके देखता हूँ वर्जन पे, तो आप देख सकते हैं कि फ्रेंड्स कि यहाँ पर दिखा रहा है कि no need you are already developer, यानी कहने का मतलब कि मैंने पहले ही अपना डेवलपर ऑप्शन जो है एक्टिवेट कर लिया। चलिए हम उसमें जो सेटिंग्स है उसको जानते हैं, देखते हैं। तो फ्रेंड्स हम इसको बैक करते हैं, ठीक है। अब इसमें आपको ये मिलेगा एडिशनल सेटिंग में, डेवलपर ऑप्शन जो है एम आई के फ़ोन में मिल जाएगा आपको एडिशनल सेटिंग में, ठीक है। तो इसमें जाइए आप डेवलपर ऑप्शन में, और यहाँ जाने के बाद फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि डेवलपर ऑप्शन ये स्टार्टिंग में ऑफ होता है, ठीक है। तो आप इसे पहले ऑन करें, नहीं तो नीचे के सारे ऑप्शन क्या हो जाएंगे, ब्लर होंगे, आप इसको इस्तेमाल ही नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो आप इसको पहले ऑन करें, ठीक है। फिर आप इसको स्क्रॉल करके नीचे आएँ और फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है force allow apps to write on external storage. Friends ये जानने वाली बात है कि हमारे मोबाइल में आप जानते हैं कि ढेर सारे ऐप और बहुत ज़्यादा मेमोरी कंज्यूम करने वाले ऐप होते हैं, ठीक है। और उन्हीं ऐप्स की वजह से जो है हमारा फ़ोन क्या करता है, स्लो काम करने लगता है। यानी कहने का मतलब है कि वो ऐप्स जो है क्या करते हैं, मेमोरी को घेर करके रखते हैं, जिसकी वजह से जो है हमारा फ़ोन क्या होता है, भारी चलने लगता है, ठीक है। तो अगर आप इस सेटिंग को डेवलपर ऑप्शन में जाकर इस सेटिंग को क्या कर देंगे, ऑन कर देंगे, तो चूँकि जानते हैं कि फ्रेंड्स जो फ़ोन होता है उसकी मेमोरी को जब ऐप्स क्या कर लेते हैं, फुल कर देते हैं, तब हमारा फ़ोन क्या होता है, भारी चलने लगता है, स्लो चलने लगता है, ठीक है। तो चूँकि हम जानते हैं कि हम अपने मोबाइल में एक एक्सटर्नल स्टोरेज यानी कि अपना एसडी कार्ड, मेमोरी कार्ड भी बाहर से लगाते हैं, ठीक है। तो जब आप इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो क्या हो जाएगा, आपके जो ऐप्स हैं वो जो डाटा लेते हैं वो क्या हो जाएगा, वो डाटा जो है आपके एक्सटर्नल स्टोरेज में सेव होगा, जिसकी वजह से आपकी मोबाइल की इंटरनल स्टोरेज क्या होगी, बची रहेगी और आपका मोबाइल क्या होगा, बिल्कुल जो है इस तरीके से फास्ट काम करेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप इसे ज़रूर जो है ऑन कर दें, ठीक है। इसके अलावा भी कुछ और सेटिंग है, उसके बारे में आइए हम देखते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ऊपर जाना है, ठीक है, और आप देख सकते हैं यहाँ पर है बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। तो फ्रेंड्स आप में जो भी सेटिंग हो, हो सकता है कि स्टैंडर्ड लिमिट हो या फिर जो भी हो, तो इसको आपको क्या करना है, नो बैकग्राउंड प्रोसेस, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसका मतलब पहले आप जान लीजिए। फ्रेंड्स बैकग्राउंड प्रोसेस जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि बैकग्राउंड में यानी कि फ़ोन के बैकग्राउंड में कुछ काम हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि। तो फ्रेंड्स बिल्कुल सही इसका यही मतलब है कि भले हमें पता, हमें और आपको पता चलता है या नहीं चलता है, लेकिन जब हम ऐप बंद कर देते हैं तो भी क्या होता है, वो ऐप बैकग्राउंड में, जो मोबाइल के बैकग्राउंड में क्या करता है, कुछ ना कुछ जो है अपना अपडेट करता रहता है, कुछ ना कुछ काम जो है अपना करता रहता है। उसकी वजह से भी क्या होता है, हमारा मोबाइल जो है स्लो काम करने लगता है, ठीक है। और इस सेटिंग को नो बैकग्राउंड प्रोसेस करने के बाद जो है क्या हो जाएगा, वो जो ऐप आपका बैकग्राउंड में काम करते थे सभी के सभी ऐप्स क्या ये जो फोर्सफुली उन लोगों को स्टॉप करेगा, रोक देगा, जिसकी वजह से जो ऐप्स हैं वो फ़ोन के बैकग्राउंड में अपनी मनमानी नहीं कर पाएंगे, कोई प्रोसेस नहीं कर पाएंगे, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, आपका मोबाइल जो है फास्ट काम करेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो आइए ऐसे और भी कुछ सेटिंग है, हम ऊपर चलते हैं, देखते हैं। फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पर है विंडो एनिमेशन स्केल। तो फ्रेंड्स इसमें कुछ होगा यहाँ पर, इसको आपको क्या करना है, आपको जो है सबसे कम यानी कि पॉइंट फाइव एक्स जो है आपको सेटअप कर देना है, ठीक है। विंडो एनिमेशन स्केल को पॉइंट फाइव एक्स सेट करेंगे तो क्या होगा, ये भी आपको मोबाइल को फास्ट चलने में मदद करेगा, ठीक है। विंडो एनिमेशन स्केल का मतलब होता है कि जब भी कोई हम फाइल खोलते हैं या कुछ करते हैं तो एक एनिमेशन चलता है, ठीक है। तो वो अगर ज़्यादा सेट होगा तो क्या होगा, ज़्यादा समय तक चलेगा, जिसकी वजह से ज़्यादा जो है प्रोसेस करना पड़ेगा, इसकी वजह से हमारा मोबाइल क्या हो जाएगा, स्लो हो जाएगा। और आप क्या करेंगे, कम पर सेट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, एनिमेशन कम होगा, जिसकी वजह से जो है हमारा फ़ोन जो है फास्ट काम करेगा, ठीक है। इसके अलावा है ट्रांजिशन एनिमेशंस। तो फ्रेंड्स इसको भी आपको क्या करना है, पॉइंट फाइव एक्स सेटअप करना है, ठीक है।
और इसके अलावा एक और है एनिमेटेड ड्यूरेशन स्केल। तो फ्रेंड्स इसको भी आपको पॉइंट फाइव एक्स ही सबसे कम क्या कर देना है, सेटअप कर देना है, जिसकी वजह से आपका मोबाइल क्या हो जाएगा, अगर स्लो काम करता है तो फास्ट काम करेगा और नॉर्मल काम करता है तो क्या हो जाएगा, और भी अच्छे से काम करना शुरू कर देगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में बस इतना ही। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपका फ़ोन जो है स्लो काम करता है ज़रूर फास्ट काम करेगा। हमें कमेंट करके बताएं फ्रेंड्स कि जो है आपको ये सेटिंग कैसी लगी है। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए। ठीक है, तो हम जल्दी ही आपसे एक ऐसे ही मज़ेदार और इम्पोर्टेंट वीडियो के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।